Hi friends, नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक सरकार की तरफ से अपडेट निकल कर आया है उसके बारे में बताने वाला हूं। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा होगा कि 1932 का खतियान लागू होगा झारखंड राज्य में। कहने का तात्पर्य यह है कि जिनके पास 1932 का खतियान है या उससे पहले का खतियान है, उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि वो स्थानीय नीति में उन्हें मूल निवासी माना जा सकता है और बहुत सारी वैकेंसी में उन्हें बहुत सारे आरक्षण दिए जा सकते हैं। तो ये बातें जो है हेमंत सोरेन के पिता शिबू सोरेन ने कही है। तो मैं आपको दिखा देता हूं कि उन्होंने कब ये बातें कही है। यहाँ पे देखिए, <clears throat> बोले झामुमो सुप्रीमो शिबू सोरेन, लागू होगा 1932 का खतियान, मौजूदा स्थानीय नीति में संशोधन करेगी सरकार। तो ये पंद्रह पंद्रह तारीख का ये पेपर का कटिंग है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं पंद्रह जनवरी का है ये पेपर, प्रभात खबर का है, आप भी देख सकते हैं, देख लीजिएगा आप भी। तो ये शिबू सोरेन के पिताजी, सॉरी शिबू सोरेन ने कहे हैं, हेमंत सोरेन के पिताजी जो है उन्होंने यह संकेत दिए हैं कि झारखंड के स्थानीय नीति में बहुत गड़बड़ है और उसमें बदलाव किया जा सकता है। आपको मैं दिखा देना चाहता हूं आपकी जानकारी के लिए कि झामुमो सुप्रीमो शिबू सोरेन ने कहा कि झारखंड सरकार मौजूदा स्थानीय नीति में संशोधन करेगी, यह झामुमो का जनता के समक्ष किया गया वादा है। झारखंड में 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति बनाई जाएगी। अभी भी स्थानीय नीति में काफी त्रुटि है। श्री सोरेन मंग, मंगलवार को रांची से दुमका जाने के क्रम में बरवा अड्डा स्थित एक ढाबा में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि महागठबंधन को झारखंड की जनता ने चुनाव में भरपूर समर्थन दिया, इसके कारण ही राज्य में झामुमो के नेतृत्व में एक मजबूत सरकार बनी। 1932 का खतियान कब लागू होगा के सवाल पर श्री सोरेन ने कहा, सरकार का गठन हो चुका है, पूरा मंत्रिमंडल गठन होने के बाद इस मुद्दे पर हेमंत सोरेन की सरकार विचार करेगी। उन्होंने कहा कि यह झारखंड सरकार की गरीब जनता का पूरा ध्यान रखेगी, क्योंकि इससे पूर्व रघुवर दास की सरकार ने झारखंड के युवाओं का अपमान किया है। <clears throat> तो समझ लीजिए कि साफ-साफ उनका कहना था कि झारखंड के युवाओं का जो वर्तमान सरकार थी, इससे पहले वाली सरकार यानी कि रघुवर दास की सरकार ने इनके साथ छलावा किया है और मैं ऐसा नहीं करूंगा, मैं युवाओं के लिए ही मेरी सरकार बनी है, गरीबों के लिए बनी है, तो सबका ख्याल रखेंगे। ये कहना है हमारे मौजूदा मुख्यमंत्री के पिता शिबू सोरेन का कहना है। तो फ्रेंड्स, अगर ऐसा होता है, 1932 का खतियान लागू होता है, तो यहाँ के जो मूल निवासी है उनके लिए बहुत बड़ी खबर है, उन्हें बहुत फायदा मिलने वाला है।
तो आप भी चाहते हैं, क्या आप भी चाहते हैं कि 1932 का खतियान राज्य में लागू हो जाए? तो आप कमेंट करके लिखेंगे 1932, और जिन्हें कोई प्रॉब्लम है तो वो भी लिखेंगे कि लागू नहीं होनी चाहिए। तो फटाफट कमेंट कीजिए हमें कि कितने लोग चाहते हैं कि झारखंड में 1932 का खतियान लागू हो जाए। तो मुझे इंतजार रहेगा आपके कमेंट का। और जिनके पास भी जानकारी नहीं है तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, लाइक ज़रूर कीजिए। मैं आप लोगों के लिए इतना मेहनत करता हूं तो आपका भी एक फ़र्ज बनता है कि आप छोटी सी लाइक हमें ज़रूर दे दें। लाइक या डिसलाइक भी दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको वीडियो अच्छा नहीं लगे तो बेहतर है कि आप डिसलाइक भी दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।